हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ आटे से बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी केक जो सभी को बहुत ही पसंद आता है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए एक कप आटा लिया है मैंने, गेहूँ का आटा, और इसमें डाला है आधा कप milk powder और वन टीस्पून ये baking powder डाल दिया है। अब इन सभी ingradients को इस प्रकार से छान लेना है और ऐसा छानने का एक या दो बार कर सकते हैं। इस प्रकार से इन्हें छान लेना है जिससे ये अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। ये देखिए, ये मैंने छान लिया है और अब इसे एक साइड रख देंगे। अब एक दूसरे बर्तन में ये मैं ले रही हूँ वन फोर्थ कप पिसा हुआ शक्कर, sugar powder लिया मैंने, और इसी कप से आधा कप मैंने घी लिया है। वन फोर्थ कप का जो नाप है उसी का आधा कप से मैंने घी लिया है। अब इन सभी को, इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसका अच्छे से घोल बनाने के लिए इसमें डालेंगे दूध। तो ये मैंने एक कप दूध लिया है और इसे थोड़ा-थोड़ा इसमें डालते जाना है। तो थोड़ा सा दूध डाल के अब इसका अच्छे से घोल बन जाएगा। तो इस प्रकार से इसे फेंट लेना है। ये देखिए, और अब जो हमने आटा और milk powder वगैरह जो छान के रखा था उसे थोड़ा-थोड़ा इसमें डालते जाना है और दूध डाल के उसका घोल बनाना है। अब इसमें जो एक कप दूध लिया है उसे थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाना है इस प्रकार से और घोल तैयार करेंगे। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाएं। पूरा पेस्ट बनाने के लिए, घोल तैयार करने के लिए एक कप दूध पूरा लग जाता है। थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालना है ताकि घोल जो है गीला ना हो और एक बढ़िया कंसिस्टेंसी वाला घोल तैयार हो जाए। तो इसमें हमें दूध को थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। तो इस प्रकार से इसे मिक्स कर लेना है। ये देखिए, इस प्रकार से घोल बना लेंगे। अभी और दूध डालना पड़ेगा। तो ये दूध पूरा इसमें का ख़त्म हो गया है कप का। अब थोड़ा दूध मैं और ले लूँगी, थोड़ा सा दूध और लगेगा। ये मैंने थोड़ा दूध और ले लिया है और अब इसे, इसे अच्छे से डाल के मिक्स कर लेना है।
और इतनी कंसिस्टेंसी वाला घोल बनाना है। तो ये घोल रेडी हो गया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ ये vanilla essence. Vanilla essence की कुछ बूंदें इसमें डालनी है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया और अब इसे हम एक साइड रख देंगे और लेना है एक पॉट और एक पेपर। तो आप normal paper भी ले सकते हैं, अगर आपके पास butter paper है तो butter paper ले सकते हैं। तो इसे पॉट के साइज़ का काट के ले लेना है। अब पॉट में मैं ऑयल ग्रीस कर रही हूँ और इसे पेपर को इसके ऊपर लगा देना है और पेपर के ऊपर भी ऑयल लगा देना है थोड़ा सा, जिससे ये butter paper जैसा काम करेगा और केक नीचे चिपकेगा नहीं, आसानी से निकल आएगा। अब इसे घोल को इसमें डाल देना है। सभी डालने के बाद अब इसे इस प्रकार से थोड़ा सा ठोक लेंगे जिससे ये पूरा सेट हो जाए और अब इसे ओवन में 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर बेक होने के लिए रख देंगे। और पकने के बाद ये देखिए केक बनके तैयार हो गया है। अब इसे ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद ये देखिए ठंडा हो चुका है। अब मैंने इसे चाकू से इसके चारों किनारे पे ऐसे निकाल लिया है और एक प्लेट से पलट के उसके ऊपर इस प्रकार से ठोक लेंगे और केक बड़ी आसानी से निकल आता है। ये देखिए जो नीचे butter paper बनाया था अपन ने वो ऐसे निकाल लेना है और बड़ी आसानी से केक इसकी वजह से निकल आता है। तो केक बनके तैयार हो गया है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट है केक। ये देखिए थोड़ा सा आटे का केक है, थोड़ा सा ऐसे फट जाता है तो इसमें कोई बात नहीं है, स्वाद में कोई अंतर नहीं होता है। बहुत ही टेस्टी और स्पंजी केक बनता है। ये देखिए मैं आपको काट के दिखा रही हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट है ये और खाने में भी उतना ही लाजवाब। तो ज़रूर बना के देखिए और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए।